सरप्रथम संब्रिद्यमंज को पढ़ाम करता हूँ समक्ष बैठे मेरे हिस्से के सुधी सुरोतागण को पढ़ाम करता हूँ माताएं बहने हैं आप सबको पढ़ाम करता हूँ आज बनारस में पढ़ रहा हूँ गांधी जान्थी है सास्त्री जान्थी है मैं उस धर्ती से आया हूँ जहां सास्त्री जी का जन हुआ था मैं मुगल सनाय जिसे आज दिन द्याल लंगर कहते हैं मैं उस धरा से हूँ इसलिए अपने आपको सौबहा के शाली समझ रहा हूँ और आपको समर्पित शार पंक्तियां क्योंकि आप दूसरों के लिए जीते हैं आप अपना परिवार अपने रिस्तिदारी भूल जाते हैं देश के लिए तब मैं कहता हूँ कि जो जमी पर वो तरकर कर जिया ही नहीं जो जमी पर वो तरकर जिया ही नहीं जहर जिन्दगी का पिया ही नहीं कैसे जमाना याद करगा उसे जो दूसरों के वास्ते कुछ किया ही नहीं मैतलिशनगुप की पंक्तियां वही मनुश्य है कि जो मनुश्य की मरे मैं उससे प्रभावित हो करें बात आप तक पोचाने की कोशिस किया एक दो और मुक्तप और चोटी सी रचना पांचे लाइन के लाइन की किसी जूठे पेना तेरा एक तुबार हो जाए दिल्ली की घटना आप सभी के जहन में है 35 तुकडे तब मैं कहता है किसी जूठे पेना तेरा एक तुबार हो जाए किसी जालिम से ना तुमको प्यार हो जाए मुखोट प्यार का लगाए है तरिन्देया देखदा मन तेरा दागदार हो जाए कि गांधी तेरे देश में सर गांधी तेरे देश में क्या हो रहा है खादी वेश में जिस खादी को आपने सत्याग्रह का हत्यार बनाया जिस खादी को आपने सत्याग्रह का हत्यार बनाया जिसके बल पर भारत अपनी सतंत्रता को पाया उसी खादी के धारी उसका कर रहे है दुरुपयोग देखकर मन में होती है पीडा होता है बड़ा बियो कि रक्षक रब भक्षक बनकर दोड़ रहे है अंधी रेश में गांधी तेरे देश में क्या हो रहा है कादी गेश में लेकिन एक आवान ऐसी परिशित्या है तो चाहता क्या है कभी आप सबकी आवाज बनकर कहना चाहता हूँ कि बापू एक पर फिर से इस धर्ती पर आईए सत्य अहिंसा देश भक्ती का पाठ इन्हें पढ़ाईए सत्य अहिंसा देश भक्ती का पाठ इन्हें पढ़ाईए वरना आज के एक खादी धारी युही स्वार्थ में लिप्त रह जाएंगे अपने प्यारे देश को युही लूट कर खाएंगे अपने प्यारे देश को यही लूट कर खाएंगे अपने प्यारे देश को यही लूट कर खाएंगे